हेलो ब्यूटिफुल पीपल वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल आई होब कि यौल आड़ दूर तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगे सर्शेय करने वाली हो एक पील ओफ मास्क का रिव्यू और बहुत लोगों को नहीं भी पता होगा तो सबकी नॉलिज के लिए एक बार मैं बता देती हूं जो पील ओफ मास्क है पील मतलब होता है छिलका और इस तरीके के जो मास्क होते हैं इन्हीं जब आप निकालते होना तो आपको छिलके की तरहां उसे निकालना होता है सुना है कि उसमें बहुत जादा दर्द होता है हाला कि मैंने कभी experience नहीं किया है यह मैंने यूज किया है पिछले 6-7 साल से मुझे इसके बारे में पता है और इसे मैंने यूज किया हुआ है हाला कि इसे मैं बहुत frequently यूज नहीं करती हूँ किसी special occasion में जाने से पहले ही मैं ऐसे यूज करती हूँ तो इसे तो इतना ज़ादा दर्द नहीं होता है और बाकि इसका जो दर्द है वह आपके face के facial hair पे depend करता है बहुत जाहादा फेशाल है श्रायद आपको थोड़ से इस पील ओफ मास्क के बारे में यह लोग क्लेम करते हैं कि इसे यूज करने के बार आपके स्किन नैचरली ग्लोई हो जाती है और इसका प्राइस है 55 रुपीज और नेट कॉंटिटी है 30 ग्रैम्स और यह है और आपका स्किन टाइप वालों के लिए क्या होते है पील ओफ मास्क estado तो गाइज पील ओफ मास्क कि यह बेनीफिट्स होते है कि तिहाँ आपके स्किन में बहुत जादा सीबम प्रोड्यूस होता है बहुत Яपके बाट में ओइल Пधिति So बेन जानि wolf Крас 11 तो ये काम होता है, फील लफ मांस का तो चलो अब मैं आपको इसे लगा करके दिखाटे हैं इसे पहले आपको आपका फेस अच्छे से वाश लेना है और उसके बाद आपको ये पील आफ मांस लगाना शुरू करना है जैसे आप कोई भी regular mask अपने face के उपर apply करते हो ना same to same आपको वैसे ही इसे apply करना है बस यहाँ पर ध्यान ये देना है कि इसकी जादा पतली layer आपको अपने face के उपर apply नहीं करनी है थोड़ी सी आपको मूठी layer apply करनी है ताकि जो आपका mask है ये जब dry हो तो ये आसानी से निक सकते हो बर मैं आपको ये बोलोंगे कि जब तक आपको feel नहीं हो कि आपका mask पूरी तरीके से dry हो चुका है तब तक आप इसे ना निकाले ये जो mask है ये बना हुआ है orange से और guys आपको पता होगा कि orange हमारी skin के लिए कितना जादा beneficial होता है जिन लोगों को नहीं पता है उनकी knowledge के लिए मैं आपको एक बार बता देती हूं कि guys जो orange होता है ये stop करता है हमारे wrinkles की problem को हमारे anti-aging की problem को ये reduce करता है premature aging की problem को ये reduce करता है और हमारी skin को ये अच्छे से exfoliate करता है so guys आप देख सकते हो हमारा mask अच्छे से dry हो चुका है और अब मैं इसे धीरे धीरे निकाल जादा pain ना हूँ इससे guys एक और चीज़ यहां पर आपको ध्यान देनी है कि जब या पील आफ मास्क को निकाल लो न तो उसके बाद आपको face wash करने की ज़रत नहीं है इसलिए आपको face wash इसके बाद नहीं करना है अब मैं आपको बताती हूं कि किस तरीके से आपको इसे कही special occasion में जब आप जा रहे हो उसे किस तरीके से use करना है तो guys जिस दिन आपका special function है आप उसी दिन इसे use ना करें उससे एक दिन पहले आप use कर लें क्योंकि आपको पता होगा कि जैसे हम facial करते हैं या फिर कोई भी product apply करते हैं directly हमें उसका पता नहीं चलता है directly हमें कोई भी result द apply कर लो और next day तक वो जो glow है वो आपके face पर होगा तो इस तरीके से आप इसे use कर सकते हूं so guys I hope आज का वीडियो आपके लिए helpful रहा हो अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आयो तो please like, share and subscribe to my channel I'll see you guys in my next video till then you stay happy and it's very beautiful bye guys झाल